Oh my god oh my god oh my god guys ये देखो यार, यहाँ पे है ना सुपर जायंट साइज़ के है ना फाइव हेडेड हल्क बस्टर और यहाँ पे सुपर जायंट साइज़ के सेवन हेडेड है ना भीम की शक्ति में एक चैलेंज लगा है। यहाँ पे देखो भीम की शक्ति बोल रहा है वो और उसकी टीम जो है ना seven head super giant Krish और थ्री हेडेड फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले की है, वो है ना यहाँ पे सुपर जायंट हल्क बस्टर की टीम से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
अरे फ्रैंकलिन, तुझे लगता है कि ये तीनों बच्चे हमारी सुपर जायंट हल्क बस्टर की टीम को हरा पाएँगे? कभी ऐसा नहीं हो सकता।
हायला भीम की शक्ति, ये देखो अपने को तो धूम मचानी पड़ेगी। ये सेवन हेडेड हल्क बस्टर को लगता है कि ये अपने लोगों से ज़्यादा स्ट्रांग है।
अरे हाँ मैं भी बल्ले बल्ले कर दूँगा इनकी, इनको पता नहीं यार इन्होंने किन से पंगा लिया है। और हाँ भीम की शक्ति अभी धूम मचाता तो पता चलेगा। बल्ले बल्ले सबसे पहले तू जाके पिटाई लगा के आ इनकी।
ओ माय गॉड गाइस देखो यहाँ पे तो है ना इन लोगों की लड़ाई होने वाली है। और गाइस देखो यार ये वाले जो सारे सुपर हीरोज है ना ये नॉर्मल जायंट साइज़ के नहीं है, क्योंकि गाइस ये देखो यार यहाँ पे है ना एक लावा हल्क बस्टर है जायंट साइज़ का, उससे देखो ये भीम की शक्ति और ये इनकी इसकी टीम वाले कितने ज़्यादा बड़े हैं, क्योंकि ये सब सुपर जायंट्स है, मतलब जायंट से भी ज़्यादा बड़े हैं।
अरे भागो भागो, ये तो सुपर जायंट लोग यहाँ पे आ गए, यहाँ पे सिंपल जायंट का कोई काम नहीं है।
ये देखो गाइस यार ये लावा हल्क बस्टर तो यहाँ पे से कैसे दुम दबा के भाग गया पानी के अंदर। और ये देखो यार यहाँ पे ये सुपर जायंट फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले जा रहा है।
अरे कौन आ रहा है मेरे सामने, इधर आओ यार, तुम्हारी टुनिक टुनिक कर दूँगा, तुम तीनों में से कौन पिटने आ रहा है मेरे से। अरे बॉस मुझे मौका दो, यहाँ पे ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले बहुत बोल रहा है, मेरे है ना कानून के हाथों से इसकी पिटाई लगा दूँगा मैं। ठीक है ठीक है, बिग हैंड हल्क बस्टर तुम जाओ और इसकी पिटाई लगा दो।
ओ माय गॉड गाइस ये देखो यार ये कानून के हाथ वाला बड़ा यार रेड कलर का सुपर जायंट हल्क बस्टर आ यहाँ पे आ रहा है यार, यहाँ पे थ्री हेडेड फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले से लड़ाई करने के लिए। ओ my god oh my god guys यहाँ पे देखो यार यहाँ पे तो है ना ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले और ये है ना बड़े हाथों वाला हल्क बस्टर सामने सामने आ गए लड़ाई करने वाले। गाइस तुम्हें क्या लगता है यार इन दोनों की टीम में से कौन जीतेगा? भीम की शक्ति की टीम जीतेगी कि यहाँ पे ये हल्क बस्टर्स की टीम जीतेगी? अब देखो यार दोनों की साइज़ सुपर जायंट और सबके पास बहुत सारे हेड है, पर यहाँ पे देखो यार ये है ना फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले के पास ये थ्री हेडेड जायंट हल्क की पावर है और यहाँ पे हल्क बस्टर का तो काम ही होता है हल्क बस्टर्स बन के हल्क की पिटाई लगाना। तो मेरे को तो लगता है हल्क बस्टर की टीम ही जीतेगी, क्योंकि मैं तो हल्क बस्टर को ही सपोर्ट करता हूँ।
और फ्रैंकलिन तुझे लगता है फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ये हल्क बस्टर को मार नहीं पाएगा? ये देख इसको तो मैंने खिलौने की तरह उठा लिया, कानून के हाथ इसके लंबे नहीं है, मैं इससे ज्यादा लंबा हूँ।
अरे गाइस ये देखो यार ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ने तो यार ये है ना हल्क बस्टर को एक खिलौने की तरह उठा लिया।
और मैंने बोला था मैं सबसे ज्यादा शक्तिशाली हूँ, टीम भीम ही जीतेगी। अभी देखो मैं ये है ना हल्क बस्टर को पानी में घुमा के लेकर आता हूँ, इसके सारे सर्किट में पानी घुस जाएगा।
अरे बचाओ बचाओ, ये तो मेरे को पानी में डुबो रहा है। ओ my God ये देखो कैसे मेरी धुलाई लगा रहा है। ओ my God guys मेरे को ऐसा भरोसा नहीं था यार कि ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये देखो यार इसने तो है ना लेजर मारी, और ये लेजर कहाँ से मार रहा है भाई? ओए फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ये क्या कर रहा है, कैसी लेजर मार रहा है?
अरे देखो फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ने पूरी लेजर मार के इसको फिनिश कर दिया यहाँ पे ये वाले हल्क को।
ओ गाइस ये देखो यार, यहाँ पे भीम और हल्क बस्टर की टीम की पहली लड़ाई में तो ना भीम की टीम जीत गई और भीम की टीम के ना वन पॉइंट हो गया है। अभी देखते हैं यार नेक्स्ट लड़ाई कौन करेगा। अभी भी है ना हल्क बस्टर की टीम जीत सकती है।
अरे पापा तुम चिंता मत करो, मैं हारूंगा नहीं। ये दूसरा वाला हल्क बस्टर हार गया क्योंकि वो कमजोर था, वो सिर्फ सुपर जायंट था, उसको लड़ाई वड़ाई नहीं करनी दी आती थी। ओए क्रिश हाइला, इधर आके मेरे से लड़ाई कर, तेरी सातों सात मुंडिया फोड़ दूंगा मैं।
गाइस ये देखो यार, ये वाला जो दूसरा सुपर जायंट हल्क बस्टर है ना, ये यहाँ पर आ गया है और इसने भी यहाँ पे है ना क्रिश को चैलेंज किया। अभी देखते क्रिश क्या करता है।
हायला, ये वाला हल्क बस्टर तो बहुत ही ज्यादा बोल रहा है, इसको मुझे बतानी पड़ेगी कि मेरी क्या पावर है।
अरे गाइस ये देखो इन दोनों की लड़ाई होने वाली है। तुम्हें क्या लगता है ये बार हल्क बस्टर जीत पाएगा क्या?
अरे फ्रैंकलिन तू हल्क बस्टर्स को सपोर्ट करता रहा, ये देख यार ये क्रिश के बच्चे को तो मैं ऐसे उठा लूंगा।
अरे गाइस ये देखो यार, ये क्रिश को तो है ना उठा लिया यहाँ पे।
हायला, ये हल्क बस्टर तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग निकला, ये तो मेरी धुलाई लगा रहा है। अरे ये तो मेरे को बम पे घुसे भी मार रहा है। और ये देखो ये क्या हो रहा है, मैं तो हार रहा हूँ।
अरे गाइस देखो मैंने बोला ही था ना यार, ये तो है ना फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ने एक हल्क बस्टर को हरा दिया, पर यहाँ पे है ना ये सेवन हेडेड यार क्रिश बल्ले बल्ले के जितना स्ट्रॉन्ग नहीं था या तो, या फिर है ना ये वाला जो हल्क बस्टर था ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। ये देखो यार इसने तो कैसी इसकी धुलाई लगा दी है।
अरे मैंने तो बोला ही था ये सुपर जायंट हल्क बस्टर ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। हा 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 हा। पापा ये देखो मैंने बोला था ना मैं जीत जाऊंगा।
अरे हाँ हाँ गाइस यार इसने बोला तो था ये जीत जाएगा और ये देखो ये जीत भी गया। तो मतलब शायद से ना हल्क बस्टर की टीम को भी अब एक पॉइंट मिल गया है।
हैला, ऐसे कैसे होगा, मैं कोई हार मारने वालों में से नहीं हूँ। ये देखो इसको ऐसा लग रहा है कि ये जीत गया, पर ये देखो मैं इसके ऊपर लेजर से हमला कर रहा हूँ।
अरे ये क्या किया यार?
हैला, ये हम सब लोगों की स्पेशल पावर है। ये देखो मैंने इसको कौन सी लेजर से हमला किया।
अरे गाइस ये क्रिश की लेजर देखो कहाँ से निकल रही है। ओ my God यार, ये देखो यार ये तो क्रिश ने एक ही लेजर मारी इसको और ये वाला हल्क बस्टर का तो पूरा सूट ही टूट गया।
अरे पापा बचाओ, इसने तो मेरे को कैसी खतरनाक लेजर मार दी।
अरे इसके तो हल्क बस्टर की देखो पूरी हवा निकल गई यार, और ये देखो कैसे यार हल्क बस्टर को तो धो डाला इसने यार। ये हल्क बस्टर ने ध्यान नहीं दिया और फिर ये देखो हार गया।
अरे भीम की शक्ति की टीम ने तो देखो धूम मचा दी है, दो पॉइंट तो हमारे हो भी गए हैं। अब कौन हमको हरा पाएगा, कोई भी नहीं हरा पाएगा मुझे तो। और अभी देखो सबसे मेन इवेंट तो बाकी है, मैं लड़ाई करने वाला हूँ ये super giant five headed Hulk buster से, इसको मैं पकड़ के धो दूंगा।
ओ my God guys ये देखो भीम की शक्ति है ना, ये वाले फाइव हेडेड हल्क बस्टर पे डायरेक्ट चार्ज कर रहा है। और यहाँ पे देखो ओ my God क्या खतरनाक किक मारी है इसको।
हा हा हा, ये देखो मैंने इनको लड़ाई के लिए चैलेंज इसके लिए किया था जिससे भीम की शक्ति धूम मचा पाए। यहाँ पे इन तीनों चारों जनों की हमने खूब ज्यादा पिटाई लगा दी है और अब है ना हम इनके हल्क बस्टर के सूट चुरा लेंगे, जिससे हमारे पास सुपर जायंट हल्क और सुपर जायंट हल्क बस्टर दोनों की पावर आ जाए। सही बोला ना मैंने?
हायला हाँ भीम, तेरा प्लान तो बहुत बढ़िया था, हमने ये सारे हल्क बस्टर्स को हरा भी दिया और अब हम उनका सूट भी चुरा लेंगे।
ओ no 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 guys ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पे देखो ये तो गड़बड़ हो गई यार, इन लोगों को और भी ज्यादा पावर मिल जाएगी। देखो ये कैसे खुश हो रहे हैं यार, ये मेरे भीम की शक्ति ने ना पूरी हल्क बस्टर की टीम को साफ कर दिया है। अब ये ना ये उनका सूट भी चुराने की बात कर रहे हैं। गाइस ये तीनों तो बहुत ही ज्यादा शैतान बच्चे, अगर इनको भीम की शक्ति के साथ साथ यार दूसरी हल्क बस्टर की भी पावर्स मिल गई ना तो तो पूरा लॉस सैंटोस प्रॉब्लम में आ जाएगा, क्योंकि ये सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बन जाएंगे।
आला फ्रैंकलिन तू बोल रहा है प्रॉब्लम हो जाएगी, पर ये देख ये हमने क्या किया।
ओ my God guys ये देखो ये क्या हो गया। यहाँ पे देखो भीम की शक्ति ने यार ये एक सुपर जायंट हल्क बस्टर का सूट पहन लिया है। यहाँ पे देखो थ्री हेडेड हाइला क्रिश है, इसने भी यार यहाँ पे सूट पहन लिया है। और ये देखो यार ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले ने क्या किया, इसने तो यार ये सुपर जायंट फाइव हेडेड वाला पूरा हल्क का सूट ही ले लिया, मतलब पूरी पावर्स ही चुरा ली। अब गाइस देखो ये सब लोगों के पास सुपर जायंट होने की भी पावर आ चुकी है, उसके साथ इन सब लोग के पास खतरनाक हल्क की तो पावर पहले से थी, और उसके साथ साथ अब इन लोगों ने ना अपने अंदर यार यहाँ पे हल्क बस्टर की भी पावर ज्वाइंट कर ली है।
आला फ्रैंकलिन और यही नहीं, और देख तेरे पीछे कौन आ रहा है।
अरे ये शैतान कहाँ से आ गया यार। यहाँ पे देखो थ्री हेडेड विंग्स वाला छोटा जायंट साइज का, मतलब नॉर्मल जायंट साइज का यहाँ पे लिटिल सिंघम भी आ गया।
और हुड़ हुड़ दबंग, तुम लोगों ने हल्क बस्टर की पावर्स चुरा ली क्या, जैसे अपने ने प्लानिंग करी थी?
आला हाँ लिटिल सिंघम हमने पावर्स चुरा ली है, और ये देख हमने तेरे लिए भी पावर्स ले ली है, तू भी एक सुपर जायंट साइज का three headed Hulk buster little Singham बन जा।
ओ my God guys ये बहुत ही गलत हो रहा है, इन सब लोगों को ये पावर क्यों मिल रही है?
आयला ये फ्रैंकलिन बहुत बोल रहा है लिटिल सिंघम, इसकी थोड़ी पिटाई लगा, ये खुद हल्क बस्टर की पावर नहीं ले पाया, इसके लिए हमसे भी जल रहा है।
अरे नहीं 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 नहीं
आयला कहाँ पे कहाँ पे ढूंढो इसको, ये देखो ये हाथ में आ गया ना।
अरे नहीं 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 छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे। अरे ये क्या कर रहा है यार ये। ओ my God guys ये देखो लिटिल सिंघम ने तो मुझे अपने हाथों में उठा लिया।
आयला फ्रैंकलिन तू है ना हल्क बस्टर की टीम को सपोर्ट करा था ना, इसके लिए देख अब तेरी पिटाई करेंगे हम लोग।
अरे नहीं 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 नहीं, मैं हल्क बस्टर की टीम को तो इसके लिए सपोर्ट कर रहा था क्योंकि मुझे भी एक हल्क बस्टर बनना था।
आयला तू कभी भी हल्क बस्टर नहीं बन सकता है, अगर तू हमारी टीम को सपोर्ट कर रहा होता तो हम तुझे अभी एक सुपर जायंट हल्क बस्टर की पावर दे देते, पर नहीं तुझे तो दूसरी टीम को सपोर्ट करना था ना, इसके लिए अभी देख हम तेरे साथ क्या करते हैं।
अरे ओ my God guys ये देखो लिटिल सिंघम यार अपनी है ना मेन पॉइंट वाली लेजर से मेरे पे हमला कर रहा है। नहीं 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 यार ये देखो यार ये लेजर कहाँ से निकल रही है यार, इन सब लोगों की लेजर यहाँ से क्यों निकल रही है, ये कैसा तरीका हुआ, ये कैसी लेजर मार रहे हैं मुझे। नहीं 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 नहीं।
अरे हाँ हाँ मजा आ गई, ये फ्रैंकलिन की तो हमने धुलाई लगा दी, तो चलो अब पूरे लॉस सैंटोस को भी परेशान करने चलते हैं, अपने सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट जो हो चुके हैं। <laughs> मैं तो यहाँ पे सुपर जायंट हल्क बस्टर की पावर्स का एकदम गलत इस्तेमाल करूंगा। सबसे पहले जाके यहाँ पे एक जायंट एक्सप्लोजन करता हूँ मैं, जिससे यहाँ पे सब लोगों की गाड़ियां फूट जाए। मेरे को तो बहुत मजा आएगा, एयरपोर्ट के पास सारे प्लेन भी फूट जाएंगे। ये देखो कितना बड़ा एक्सप्लोजन किया मैंने।
अरे बाबा रे ये लिटिल सिंघम ने तो मुझे कहाँ फेंक दिया। आउच, ये देखो यार यहाँ पे आके गिरा हूँ। ये देखो यार गाइस इन सब लोग के पास तो बहुत ही ज्यादा पावर्स आ चुकी है, सब कैसे नाच गाना कर रहे हैं। लिटिल सिंघम वहां पे अपनी पावर्स का गलत इस्तेमाल कर रहा है। अब यार इनको रोकेगा कौन?
<coughs> फ्रैंकलिन इधर आ, मेरी बात सुन, तुझे ही इन लोगों को रोकना पड़ेगा।
अरे एक सेकेंड गाइस ये देखो ये तो है ना एक giant super giant Hulk buster है, पर ये क्या हो गया, तुम्हारा पेट ऐसे क्यों खराब हो गया है?
फ्रैंकलिन ये इन लोगों ने हमारी ऐसी पिटाई करके हमारी सारी पावर एब्जॉर्ब कर ली है ना, इसके लिए मैं एकदम कमजोर हो चुका हूँ। इधर आ मेरी बात सुन, तुझे खुद को एक फ्रैंकलिन से सुपर जायंट खतरनाक हल्क बस्टर में अपग्रेड करके भीम की शक्ति, फ्लाइंग जेट, बल्ले बल्ले, क्रिश हाइला और लिटिल सिंघम हुड दबंग दबंग सबको हराना पड़ेगा, वरना ये लोग लॉस सैंटोस को परेशान कर देंगे। क्या तू ये कर सकता है मेरे लिए?
अरे मैं करना तो चाहता हूँ यार, पर मेरे पास तो है ना यार बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है, हल्क बस्टर की भी पावर्स नहीं है, मैं इनको कैसे हराऊंगा?
फ्रैंकलिन देख, अगर सारे प्यारे बच्चे हैं ना Comment सेक्शन में प्लस वन लिखेंगे ना मेरे लिए तो मेरी है ना हेल्थ बढ़ जाएगी। एक बच्चा प्लस वन लिखेगा तो उससे मेरी हेल्थ एक पॉइंट से बढ़ जाएगी। ऐसे अगर है ना सारे बच्चे प्लस वन कर देंगे तो मेरी हेल्थ है ना वापस से काफी अच्छी हो जाएगी। और फिर यार मैं अपनी सारी पावर्स तुझे देके एक छोटे से हल्क बस्टर में अपग्रेड कर दूंगा। फिर तू आगे और दूसरे हल्क बस्टर्स की पावर्स को एब्जॉर्ब करके खुद को एक सुपर जायंट हल्क बस्टर में कन्वर्ट कर सकता है और इन सब शैतानों को हरा सकता है। बोल फ्रैंकलिन, क्या ये तू कर सकता है?
अरे हाँ हाँ मैं तो कर सकता हूँ गाइस, पर मैं है ना लॉस सैंटोस को बचा नहीं सकता तुम लोगों के बिना। तुम सब जनों को है ना Comment सेक्शन में ये वाला जो जायंट हल्क बस्टर है इसकी हेल्थ को फुल करने में मदद करनी पड़ेगी। जल्दी से Comment सेक्शन में प्लस वन लिखो जिससे ये वाला जो जायंट हल्क बस्टर है ना इसकी हेल्थ यार फुल हो जाए जल्दी जल्दी से, जिससे मैं इसके साथ है ना फ्यूज हो पाऊँ।
अरे फ्रैंकलिन ये देख, मेरा हेल्थ मीटर है ना ये धीमे धीमे ऊपर जाने लग गया है। इसका मतलब सारे प्यारे बच्चे Comment में है ना प्लस वन लिख रहे हैं। बहुत ही जल्दी मेरी शक्ति बढ़ जाएगी और फिर मैं तुझे अपनी सारी शक्तियां दे दूंगा जिससे तू एक हल्क बस्टर बन जाए।
हाँ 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 गाइस देख रहा हूँ मैं, जल्दी जल्दी से देखो इसकी पावर बढ़ रही है। जल्दी से Comment सेक्शन में प्लस वन लिखो गाइस। और है ना यार प्लस वन लिख ही रहे हो Comment सेक्शन में तो जल्दी जल्दी जाके है ना वीडियो को Like भी कर दो और चैनल को Subscribe भी कर देना उतने टाइम में।
अरे हाँ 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 वीडियो को Like भी कर दो और Comment सेक्शन में प्लस वन भी लिख दो मेरे प्यारे बच्चों। फ्रैंकलिन फ्रैंकलिन मेरे पास आके खड़ा हो, मुझे महसूस हो रहा है मेरी शक्तियां बढ़ रही है, मेरे नीचे आके खड़ा हो तो फिर यार मैं तुझे मेरी सारी शक्तियां दे दूंगा।
अरे क्या तुम्हारे नीचे आके खड़े होना है? ठीक है गाइस ये देखो यार मैं ये हल्क बस्टर के नीचे जाके खड़ा हो गया हूँ।
हाँ हाँ बस इधर ही खड़ा रहे, देख बहुत ही जल्दी तुझे तेरी शक्ति मिल जाएगी और मैं यहाँ से गायब हो जाऊंगा।
ओ गाइस ये देखो ये क्या हुआ, यहाँ पे ना जो जायंट हल्क बस्टर था वो यहाँ से गायब हो गया और उसकी जितनी भी सारी शक्ति थी ना वो देखो मेरे अंदर चली गई है और मैं वो हल्क बस्टर जैसा सेम टू सेम बन चुका हूँ। मतलब सेम टू सेम तो नहीं हूँ यार, मैं सुपर जायंट साइज का नहीं बना हूँ, पर ये देखो यार मैं है ना वही same to same Hulk buster एक छोटी साइज का बन चुका हूँ। और ये देखो मेरा हल्क बस्टर वाला मीटर भी काफी ज्यादा ऊपर जा चुका है। तुम इसका मतलब समझे यार, जो ये हल्क बस्टर ने प्लान किया था वो काम कर गया। मतलब तुम सब जनों ने पहले है ना उसकी हेल्थ बढ़ाई और फिर उसने अपनी सारी पावर्स मुझे दे दी जिससे मैं लॉस सैंटोस को बचा सकूं।
ये देखो यार ये है ना भीम की शक्ति के है ना सबसे पहले सोल्जर, यहाँ पे है ना जो ये लिटिल सिंघम है इसको एक घुसा तो मैं यहाँ पे मार के जाऊंगा ही। रुको यार गाइस इसको दूर से जाना पड़ेगा और यहाँ पे मैं इसके घुटनों पे टारगेट करूंगा। कहाँ पे इसका है ना हेल्थ बार, हेल्थ बार ये रहा ये रहा ये रहा। ये देखो इसको घुस के मैं यहाँ पे नीचे से मारूंगा। और हुड़ हुड़ दबंग कौन मारने की कोशिश कर रहा है मुझे।
अरे गाइस ये देखो मैंने इस पे एक अटैक किया ना तो इसको गुस्सा आ गया।
अरे
फ्रैंकलिन के बच्चे तेरी इतनी हिम्मत, तू मेरे पे लेजर अटैक कर रहा है।
अरे हाँ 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 लेजर अटैक करूंगा। गाइस ये देखो अभी मैं इतना छोटा सा हल्क बस्टर हूँ ना, फिर भी मेरे अंदर देखो कितनी खतरनाक पावर निकल रही है। मैंने है ना इतने बड़े खतरनाक सुपर जायंट है ना लिटिल सिंघम के ऊपर इतनी खतरनाक लेजर से हमला कर दिया।
अरे ये क्या हो रहा है, भीम की शक्ति आ रही है फ्रैंकलिन तेरी धूम मचाने।
आयला फ्रैंकलिन रुक जा, तू यहाँ पे लिटिल सिंघम के सूट को डिस्ट्रॉय करने की ट्राई कर रहा है, हम तुझे आ रहे मारने के लिए।
गाइस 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 भागो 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 यार, यहाँ पे लिटिल सिंघम के सूट को तो मैंने डैमेज कर दिया है। बस अब मुझे है ना भीम की शक्ति क्रिश और फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले को भी हराना है। पर ये देखो लिटिल सिंघम को तो मैंने ये वाले हल्क के सूट की मदद से मार दिया, पर यार बाकी सबको मैं इससे नहीं मार पाऊंगा, मुझे और ज्यादा खतरनाक और स्ट्रॉन्ग सूट चाहिएगा। तो चलो गाइस जल्दी से चलते हैं खुद को और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हल्क बस्टर में अपग्रेड करने के लिए। Let's go. तो गाइस देखो यार मुझे और भी ज्यादा अपग्रेड होना है, इसके लिए मैं यहाँ पे ये वाले हल्क बस्टर दद्दू के पास आ चुका हूँ। इनके पास देखो और लाइन में कितनी सारी साइज के सूट है। यहाँ पे देखो ये छोटी साइज वाला थ्री हेड वाला हल्क है, हल्क बस्टर का सूट है। उसके बाद ये देखो ये मेकाजॉर्ड का यार थ्री हेडेड रेड कलर का इतना एडवांस और पावरफुल सूट है। अब गाइस देखो ये वाले नॉर्मल हल्क बस्टर के सूट है, पर यहाँ पे देखो ये दद्दू हल्क के पास है ना स्पेशल यार ये वाले है ना ईगोर स्टाइल के हल्क बस्टर के सूट भी है। इनकी पावर है ना अनमैच्ड होती है, अनमैच्ड। और उसके बाद यार यहाँ पे देखो जो सबसे ज्यादा वैल्यूएबल फाइव हेड वाला यार अल्टीमेट एओयू हल्क बस्टर है, वो तो ये दद्दू हल्क के पास है ही। अब देखो यार इनमें से है ना मेरे को है ना एटलीस्ट तीन कोई सूट की पावर तो चाहिए, तभी यार मैं खुद को बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना पाऊंगा। चलो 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 यहाँ पे दद्दू हल्क के पास जाते हैं। दद्दू हल्क बस्टर, दद्दू हल्क बस्टर, हेलो यार प्लीज मेरी मदद कर दो यार, तुम्हें पता ही होगा अभी लॉस सैंटोस में क्या हो रहा है।
ओए हाँ फ्रैंकलिन पुत्र जी यार मुझे पता है लॉस सैंटोस में बहुत ही ज्यादा परेशानी हो गई है। यहाँ पे कीको, लिटिल सिंघम, भीम की शक्ति सब जनों ने सुपर जायंट हल्क बस्टर्स की पावर चुरा ली और वो लॉस सैंटोस में मस्ती कर रहे हैं।
हाँ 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 और है ना उन्हें रोकने का काम मेरे सर पे आया है, तो यार तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी जिससे मैं एकदम स्ट्रॉन्ग हल्क बस्टर बन जाऊं और फिर यार उनको हरा दूं।
ओए पुत्र जी हाँ हाँ तो तुम्हें मेरा आशीर्वाद चाहिए क्या? ये लो यार, खूब खूब पुतू तो ना पुतो फलो, जाओ अब यहाँ से।
है जाओ अब यहाँ से। नहीं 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 जाओ नहीं, आशीर्वाद नहीं, तुम्हारे हल्क बस्टर के सूट लेने आया हूँ मैं यहाँ पे।
ओए पुत्र जी ये हल्क बस्टर के सूट मेरे खून पसीने की कमाई है, तुम्हें ऐसे ही थोड़ी दे दूंगा, तुम्हें बदले में मुझे भी तो कुछ करके देना पड़ेगा ना, तभी मैं तुम्हें हल्क बस्टर के सूट दूंगा, ऐसे थोड़ी दूंगा।
अरे हाँ यार ये भी तो बिल्कुल सही बात है यार, ये दद्दू हल्क मेरे को फ्री में थोड़ी ना सूट दे देंगे, तो दद्दू हल्क मैं क्या कर सकता हूँ यार तुम्हारे लिए, मुझे सबसे पहले ये बताओ।
और पुत्र जी ये देखो यार यहाँ पे है ना बहुत टाइम से एक शार्क हल्क बस्टर अपनी बंदूक ताने खड़ा हुआ है, क्योंकि यार यहाँ पे ये छोटे प्यारे बच्चों ने इससे खाना खरीदा था और अब ये है ना हिसाब लगा के इसको पैसा नहीं दे पा रहे।
ए, इतने टाइम से मैं पैसे मांग रहा हूँ, मेरे पैसे दो पैसे।
और बल्ले बल्ले को पता ही नहीं है कितने पैसे देने हैं, वरना बल्ले बल्ले पैसे दे देता।
अरे हाँ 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 शिवा को भी पता नहीं है, अरे कीको को भी पता नहीं है, हमको तो कुछ समझ नहीं आ रहा कितने पैसे देने, कोई हमको बता दो यार, तो पैसे तो दे देंगे, पर हमको पता ही नहीं है टोटल कितने रुपए देने।
अरे पैसे दे दे वरना ये रेगन देख रहा है ना, इससे फुतुर फुतुर कर दूंगा मैं तुझे।
और पुत्र जी सुना तो तुम है ना ये वाले शार्क हल्क का यहाँ पे हिसाब कर दो, तो फिर यार तुम्हारे इस हेल्प के बदले मैं तुम्हें है ना इनमें से एक हल्क बस्टर का सूट दे दूंगा।
ओहो हो गाइस यहाँ पे है ना मुझे हल्क बस्टर बनना है और यहाँ पे वेटरों वाले काम करवा रहे हिसाब करवाने का, पर चलो कोई बात नहीं। पर चलो गाइस यार कुछ भी करेंगे हल्क बस्टर के सूट के लिए। अरे शार्क बस्टर भैया थोड़ा शांत हो जाओ, अभी तुम्हारे सारे पैसे मैं तुम तक पहुंचा दूंगा।
चलो यार मुझे बताओ तो सही किस चीज के कितने पैसे देने हैं?
अरे मेरे को याद नहीं है, मैं थोड़ी हिसाब लगाऊंगा, मुझे बस मेरे पैसे चाहिए।
अरे यार ये देखो इसको पता भी नहीं है कितने पैसे लेने, इन लोगों को पता नहीं है कितने पैसे देने। चलो छोड़ो यार मैं इनसे ही जाके बात करता हूँ। अरे शिवा भैया, शिवा भैया सुन यार, तूने है ना ये फ्रेंच फ्राइज और उसके साथ ये सॉस कितने में खरीदा था, तू मुझे ये बता।
अरे फ्रैंकलिन भैया मैंने तो पचास रुपए की प्लेट खरीदी थी, देखो बढ़िया है ना, इतनी सारी फ्रेंच फ्राइज मिल रही थी ऑफर में पचास रुपए में, तो मैंने वो ले ली थी।
ओके गाइस तो देखो तुमको और मेरे को मिलके यहाँ पे साथ में हिसाब लगाना पड़ेगा, तो पचास रुपए के शिवा की चीजें थी, याद रखना। चलो यहाँ पे बल्ले बल्ले से बात करते हैं। ओए बल्ले बल्ले यार ये पैन के कितने के लिए?
अरे बल्ले बल्ले को तो पैन केक अच्छे भी नहीं लग रहे हैं, मुझे तो लगा था आलू के पराठे यार, पर ये तो तीखे तीखे नहीं मीठे मीठे हैं, मुझे तो मेरे पैसे वापस चाहिए।
अरे पर तूने अभी तो पैसे दिए ही नहीं है, खाने तो पड़ेंगे अब तुझे ये।
अरे बल्ले बल्ले को पनीर के पराठे खाने, आलू के पराठे खाने, पैन केक शैन केक नहीं खाने मुझे।
अरे खाने पड़ेंगे, तू मुझे बता तेरे को क्या लगा था कितने रुपए के है ये पनीर पराठे?
अरे बल्ले बल्ले को लगा था सौ रुपए के चार पराठे मिल रहे, मतलब पच्चीस का एक पराठा।
अरे मतलब तूने कुल मिला के इसको इसके सौ रुपए दिए ना?
और हाँ सौ रुपए दिए, पर फ्रैंकलिन भैया ये डिश रिटर्न करा दो।
अबे चुप हो जा, डिश रिटर्न नहीं होगी पागल आदमी। चलो यार ये देखो यार इसने पचास रुपए की फ्रेंच फ्राइज ली थी और ये फ्लाइंग जेट बल्ले बल्ले को बुद्धू को लगा था कि ये पराठे, तो उसने इसके सौ रुपए दिए थे। अब यहाँ पे कीको से जाके पता करते हैं। और कीको भैया यार एक बात बताओ, ये बर्गर के तुमने कितने रुपए दिए थे, मतलब तुम्हें क्या प्राइस दिखी थी मेन्यू में?
अरे फ्रैंकलिन भैया मेरे को याद नहीं है यार, आ, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, याद होता तो पहले ही पैसे दे देता ना।
अरे पर ऐसे कैसे चलेगा यार, तेरे को याद करना पड़ेगा, एकदम अपने दिमाग पे जोर लगा, बर्गर कितने रुपए का था?
आ, आ, याद नहीं आ रहा, याद नहीं आ रहा।
अरे ऐसे कैसे याद नहीं आ रहा, सर पे जोर लगा भाई, जोर लगा, एकदम तेजी से जोर लगा। बता बता यार कितना बीस रुपए का बर्गर था क्या?
अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं देखो यार ये डबल पैटी वाला बर्गर है, बीस का थोड़ी होगा।
अरे हाँ हाँ डबल पैटी का है तो क्या पचास का था?
अरे हाँ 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 शायद पचास रुपए का ही था। अब बता दो यार हिसाब कितना हुआ।
ओके गाइस चलो यार अपने को है ना सब चीजों की आइटम की प्राइस पता चल चुके हैं। ये देखो यार ये जो फ्रेंच फ्राइज है ये पचास रुपए के थे, ये वाले जो पैन केक है जो बल्ले बल्ले को लगा पराठे ये यार सौ रुपए के थे, और ये वाला बर्गर है ये भी पचास रुपए का है। तो चलो गाइस अब तुम लोगों को मुझे Comment सेक्शन में बताना पड़ेगा कि इसके टोटल कितने रुपए, क्योंकि यार मेरे को तो लगा था दस बीस रुपए का टोटल हिसाब होगा, मेरे को तो इतनी ज्यादा एडवांस कैलकुलेशन करनी आती नहीं है। और देखो यार मेरे फोन में है ना यहाँ पे इंटरनेट में मैं कैलकुलेटर लिख रहा हूँ तो चल ही नहीं रहा है। देखो C A L C U L A T O R calculator किया, अभी इसको देखो यहाँ पे सर्च करते, ये देखो यार मैच ही नहीं मिल रहा है, यहाँ पे सर्च कर लिया मैंने कैलकुलेटर, तो कैलकुलेटर मेरे फोन में नहीं है, तुम लोगों को अपने फोन का कैलकुलेटर इस्तेमाल करके बताना पड़ेगा कि यार इसके कितने पैसे हुए। तो देखो यार fifty plus hundred plus fifty करना है, ठीक है ठीक है ठीक है जल्दी बताओ।
अरे कितनी देर हो रही है, जल्दी जल्दी बताओ कितने पैसे हुए, मेरे पैसे दो मुझे पैसे।
ओए पुत्तर जी हाँ यार इतनी देरी क्यों हो रही है तुम्हें, ये हल्क बस्टर के सूट नहीं चाहिए क्या? अरे नहीं नहीं दद्दू चाहिए चाहिए, थोड़ा थांबा रखो थांबा। अरे गाइस जल्दी करो यार, यहाँ पे तो सब जन मेरे ऊपर प्रेशर डाल रहे, कोई भी है ना यहाँ पे मेरे को कुछ बता नहीं रहा, तुम लोग तो मेरे को Comment सेक्शन में बता दो। अच्छा चलो यार यहाँ पे देखो मैथ लवर ने, यार इसका तो नाम ही मैथ लवर है तो इसका तो बिल्कुल सही आंसर होगा। इसने लिखा है fifty plus hundred plus fifty equal to two hundred rupees. अच्छा अच्छा तो मतलब मेरे को शार्क हल्क को दो सौ रुपए देने क्या, पता नहीं। चलो ठीक है यार ये अभी और एक दो जनों का आंसर देख लेते। एक और देखो स्मार्ट बॉय ने लिखा है fifty plus fifty equal to hundred और hundred plus hundred equal to टू हंड्रेड मतलब टू हंड्रेड रुपीज हुए। अच्छा तो गाइस देखो स्मार्ट बॉय ने पता कैसे कैलकुलेशन किया, ये पचास रुपए ये फ्रेंच फ्राइज के पहले पचास रुपए बर्गर के साथ जोड़ दिए और फिर उसका जो हंड्रेड आंसर आया ना उसका आंसर इसने है ना इसके साथ जोड़ दिया, तो मतलब इसका भी आंसर दो सौ आ गया। तो देखो गाइस दो जनों ने अलग अलग तरीके से दो सौ रुपए का आंसर बता दिया ना, इसका मतलब यार बिल्कुल सही होगा ये वाला आंसर। तो चलो यार मैं है ना ये शार्क हल्क को दो सौ रुपए दे देता हूँ। ओए शार्क हल्क ये ले यार तेरे दो सौ रुपए।
हाँ ठीक है ठीक है, दो सौ रुपए की उघरानी हो गई मेरी, चलो चलता हूँ। देख अगर मुझे पैसा नहीं देता ना तो यहाँ पे है ना मैं ये मेरी लेजर गन से पूरा भुड़बुड़ कर देता तुझे।
अरे गाइस ये देखो यार ये तो शार्क तो कितना खतरनाक है।
चलो अब समोसे खाऊंगा, मैंने उघरानी कर ली है यहाँ से। ही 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 ही।
चलो गाइस यार ये शार्क हल्क ने तो अपनी उगरानी कर ली, अब मैं भी दद्दू हल्क से अपनी उगरानी करूँ। दद्दू हल्क देखो इतना मुश्किल प्रॉब्लम सॉल्व किया, मैं तो ये देखो एकदम बढ़िया वाला सूट लूंगा, तो मैं ना मुझे गंदा वाला सूट नहीं दे सकते। ये देखो यार मैं तो है ना ये वाला थ्री हेडेड वाला खतरनाक मेकाजोर्ड हल्क वाला सूट ले रहा हूँ।
आए पुत्तर जी ठीक है ठीक है ले लो यार, you deserve it.
Okay guys ये देखो एक और बार गाइस यहाँ पे देखो मेरा अपग्रेड होना चालू हो गया है। और ये देखो रेड हल्क बस्टर के सूट में से क्या खतरनाक गाइस एनर्जी निकल रही है। और ये देखो थ्री हेडेड मेकाजोर्ड का जो मुझे सूट मिला है ना ये तो और भी ज्यादा खतरनाक है। ओहो ये देखो।
आए पुत्तर जी यार तुम्हें सिर्फ एक हिसाब लगाने के इतना बढ़िया सूट मिल गया।
अरे सिर्फ एक हिसाब बोल रहे हो दद्दू हल्क, वो हिसाब लगाना कितना मुश्किल था तुम्हें पता है क्या? बहुत ही ज्यादा मेरे को है ना मेहनत लगी थी, पर देखो गाइस मेहनत करनी वर्थ इट हो गई ना, क्योंकि उसके बदले मेरे को इतना बढ़िया थ्री हेडेड वाला मेकाजोर्ड सूट मिल गया। पर गाइस देखो ये थ्री हेडेड मेकाजोर्ड सूट से कुछ नहीं होगा, मुझे सुपर जायंट सूट चाहिए, सुपर जायंट सूट। और सुपर जायंट सूट के लिए मुझे और ज्यादा पावर चाहिए होगी। दद्दू हल्क दद्दू हल्क प्लीज यार मुझे है ना ये वाला हल्क बस्टर का सूट दे दो, खतरनाक वाला। देखो इसकी साइज कितनी बड़ी है, प्लीज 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 मुझे ये दे दो ना।
ओए पुत्तर जी वो कोई बच्चों का सूट नहीं है, तुम्हें हल्क बस्टर की स्पेलिंग भी आती है जो तुम ये वाला सूट चलाओगे? बहुत ही ज्यादा मुश्किल है ये वाले सूट को चलाना, एडवांस हल्क बस्टर के लिए सूट है।
अरे क्या क्या एक सेकंड दद्दू हल्क आपने क्या बोला कि मुझे हल्क बस्टर की स्पेलिंग भी आती है? तुम्हें ऐसा लगता है मुझे हल्क बस्टर की स्पेलिंग नहीं आती?
ओए पुत्तर जी मुझे लगता नहीं है, मुझे पक्का पता है तुम छोटे से बच्चे हो, तुम्हें हल्क बस्टर की स्पेलिंग नहीं आती होगी।
अच्छा अच्छा चलो ठीक है, अपने चैलेंज रखे, अगर मैंने हल्क बस्टर की स्पेलिंग बता दी तो फिर तुम मुझे ये वाला हल्क बस्टर का सूट दे दोगे क्या?
ओए पुत्तर जी ठीक है यार, डील डन। आती है तुम्हें बोलो हल्क बस्टर की स्पेलिंग?
अरे हाँ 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 आती है ना, क्यों नहीं आती? रुको ए, एक सेकंड में सुसु करके आता हूँ फिर बताता हूँ। गाइस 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 जल्दी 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 तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखो मैंने बड़ी बड़ी बातें तो कर दी, पर मेरे को है ना बिल्कुल भी नहीं आती है हल्क बस्टर की स्पेलिंग। यहाँ पे देखो टॉयलेट में मैं जाके सुसु करने का नाटक कर रहा हूँ और यहाँ पे देखो मैं छुपके से ना मेरा फोन निकाल लेता हूँ। अब तुम सब लोगों को मेरी मदद करनी पड़ेगी।
ओए पुत्तर जी टॉयलेट कितनी देर करोगे, सुसु में छुपो मत, यहाँ पे आ जाओ यार, आन स्पेलिंग बताओ।
अरे हाँ नहीं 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 बहुत सारा मेरे को ऑयल खाली करना है मेरे सूट में से। गाइस जल्दी से तुम सब लोगों को है ना हल्क बस्टर की स्पेलिंग लिखनी पड़ेगी Comment सेक्शन में, क्योंकि तुम लोगों ने नहीं लिखी ना Comment सेक्शन में हल्क बस्टर की स्पेलिंग, तो फिर यार है ना ये दद्दू हल्क मुझे वो बड़ा वाला सूट नहीं देंगे और फिर मैं स्ट्रॉन्गेस्ट सुपर हल्क बस्टर नहीं बन पाऊंगा। जल्दी जल्दी Comment सेक्शन में हल्क बस्टर की स्पेलिंग लिख दो यार जिसको आती हो तो।
अरे फ्रैंकलिन तुझे हल्क बस्टर की स्पेलिंग भी नहीं आती, तू क्या हल्क बस्टर बनेगा रे बाबा? मेरे को तो हल्क बस्टर की स्पेलिंग आती है। चलो एक काम करती हूँ, मैं फोन निकाल के Comment कर देती हूँ बेचारे फ्रैंकलिन बच्चे के लिए, ऊपर जाके करूंगी जिससे इसको बुरा ना लगे। बच्चों तुम्हें भी आती हो तो जल्दी से Comment में Comment कर दो।
करो करो गाइस जल्दी करो यार, किसी का भी Comment ही नहीं आ रहा। रुको यार ये सविता बाई ने स्पेलिंग लिखी है हल्क बस्टर की, H U L K B U S T E R Hulk buster यार अब ये लग तो सही रही है यार, पर यहाँ पे देखो यार, ये ये सविता बाई को स्पेलिंग आती होगी क्या? मुझे इन पे भरोसा नहीं है। रुको यार, मैं यहाँ पे है ना तुम लोगों से भी कंफर्म करूंगा और ये वाली आंटी से बात भी करूंगा। ए आंटी, तुम्हें हल्क बस्टर की स्पेलिंग आती है क्या?
अरे बेटा, हमारे जमाने में तो पढ़ाई लिखाई होती ही नहीं थी, मेरे को तो पोता मारना आता है।
अरे तुम चुप हो जाओ यार, यहाँ पे देखो ये जवान अंकल से बात करते हैं। अरे जवान अंकल, तुम्हें हल्क बस्टर की स्पेलिंग आती है क्या?
यो मान आती है ना मुझे स्पेलिंग, पर मैं तुम्हें क्यों स्पेलिंग बताऊं, इसमें मेरा क्या फायदा होगा?
अरे यार सब बच्चे कितना खुश हो जाएंगे कि तुमने उनको स्पेलिंग बताई यार।
यो मान ऐसी बात है क्या? तो चलो देखो मैं तुम्हें बता देता हूँ, लिखो जल्दी से, एच यू एल के, हल्क की स्पेलिंग तो आती होगी, उसके पीछे बस B U S T E R buster लगा देना होता है। ये वाली टेक्निक से स्पेलिंग हमेशा याद रहेगी।
अरे हाँ हाँ हाँ, हमेशा याद रहेगी, हमेशा याद रहेगी। चलो गाइस यार देखो तुम लोगों की Comment सेक्शन पढ़ लेते हैं। यहाँ पे देखो वरुण गेमर ने भी लिखा है हल्क बस्टर की spelling same to same, Sumit gamer ने ये भी यही लिखा है, आशीष गेमर ने भी यही लिखा है, तुम सब ने भी यही लिखा है, सविता बाई ने भी वही लिखा था, तो फिर यार हल्क बस्टर की स्पेलिंग यही होगी।
ओए पुत्तर जी नहीं आती ना तुम्हें हल्क बस्टर की स्पेलिंग, हार मानने आए हो ना यहाँ पे।
नहीं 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 नहीं, देखो यार मुझे आती आती है, बताता हूँ बताता हूँ। देखो यार हल्क बस्टर की स्पेलिंग में तो सबसे पहले अपने को बोलना है एच यू एल के हल्क, और उसके बाद buster B U S T E R, तो मतलब साथ में बोलेंगे H U L K B U S T E R. पूरी बढ़िया स्पेलिंग बोल दी ना मैंने।
ओए ये कैसे हो गया, तुझे हल्क बस्टर की स्पेलिंग किसने सिखा दी? मुझे तो पक्का लगा था कि तुझे हल्क बस्टर की स्पेलिंग नहीं आती होगी।
अरे Daddu Hulk, you underestimate the common of a power man. देखो यार मैं जीत गया ना तुम्हारी ये वाला चैलेंज भी। तो चलो गाइस ये बढ़िया वाला सूट ले लेता हूं मैं। Okay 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 guys ये देखो यार यहाँ पे देखो मुझे ये वाला हल्क बस्टर का सूट मिल गया। और ये देखो यार ये सूट की सबसे अच्छी बात बताऊं गाइस, ये वाले सूट में ना आयरन मैन की सारी पावर्स इंक्लूडेड है। ये देखो यार यहाँ पे ना मैं एक नहीं दो नहीं तीन नहीं छह भी एनर्जी बीम्स का है ना साथ में हमला कर सकता हूँ। उसके साथ साथ ये देखो यार मेरे पास यहाँ पे आर्म पे इतने खतरनाक एनर्जी ब्लास्टर्स भी है, इसकी मदद से मैं कोई भी एनिमी को कितना भी ज्यादा दूर उठा के फेंक सकता हूँ। ये देख रहे हो यार यहाँ पे ये वाला जो पोल है इस पे मारता हूँ। अरे ये पोल तो हिला, हिला नहीं, पर कोई बात नहीं। यहाँ पे देखो गाड़ियों पे मेरी पावर चेक करते, ये देखो ये बढ़िया सी स्पोर्ट्स कार है, ये देखो एक ही बार में उड़ गई, उसके पीछे जो एसयूवी थी वो भी चली गई। ये देखो यहाँ पे एक और एसयूवी देख रहे हो, ये गाइस मेरे एनर्जी ब्लास्ट के बाद बिल्कुल भी नहीं बचेगी। ये देखो एक और एनर्जी ब्लास्ट किया और ये देखो फटाक से भाई ये पूरे चांद पे चले गए भाई एनर्जी ब्लास्ट के कारण। और ये देखो यार यहाँ पे सबसे खतरनाक यहाँ पे टोनी स्टार्क का यार यहाँ पे बैक रिपल्सर्स के बारे में तो सबको पता ही होगा ना। ये देखो यार यहाँ पे है ना आठ एनर्जी बीम्स में ये वाले है ना हल्क बस्टर के सूट में से है ना फेंक सकता हूँ। अब देखो गाइस ये जो किको शिवा इन लोगों के पास सुपर बस्टर के सूट्स है ना, मतलब सुपर जायंट साइज के हल्क बस्टर के सूट, उनके पास है ना ये सब पावर्स नहीं होती, क्योंकि वो सूट की साइज इतनी ज्यादा बड़ी हो जाती है ना कि उनके पास इतने वेराइटी वाले अटैक नहीं बचते। पर यार मैं यहाँ पे है ना धीमे धीमे अपग्रेड हो रहा हूँ तो मुझे तो सारा बेनिफिट मिल रहा है। पर गाइस देखो यार जब तक मेरे पास ये फाइव हेडेड वाला एओयू अल्टीमेट सूट नहीं आएगा ना तब तक बात नहीं बनेगी यार। दद्दू हल्क दद्दू हल्क मुझे ये वाला सूट चाहिए यार प्लीज, इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा?
और पुत्र जी मैं तुमसे काफी इंप्रेस्ड हूँ, तुमने यहाँ पे पहले बढ़िया से हिसाब भी कर दिया और उसके बाद हल्क बस्टर की स्पेलिंग भी सुना दी। तो अगर तुम मेरे तीसरे और आखिरी सबसे मुश्किल क्वेश्चन का आंसर दे दोगे तो फिर मैं तुम्हें ना ये वाला ए you ultimate head वाला हल्क सूट देने को तैयार हूँ। पर यार जो मैं क्वेश्चन पूछूंगा वो काफी ज्यादा मुश्किल होगा, क्या तुम रेडी हो उसके लिए?
अरे हाँ हाँ बिल्कुल रेडी हूँ, पूछो पूछो मुझे जल्दी से पूछो।
और पुत्र जी पहले मैंने तुम्हें मैथ्स का क्वेश्चन सॉल्व करवाया, उसके बाद इंग्लिश का, तो तीसरा तुम्हारा जीके का क्वेश्चन है। तो जल्दी से मुझे बताओ कि है ना अपने फादर ऑफ नेशन कौन है?
हैं फादर ऑफ नेशन कौन है? ये कैसा सवाल हुआ यार, मेरे को नहीं पता। अरे यार मेरे को तो पता भी नहीं था कि इंडिया का भी कोई फादर है, अपनी मदर कौन है, सिस्टर को है क्या अपना कोई? अरे मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ यार, मुझे कुछ पता नहीं। पर गाइस देखो मुझे पता है तुम लोगों को पता होगा कि इंडिया का फादर ऑफ द नेशन कौन है। जल्दी से देखो तुम लोगों को मुझे ये चीज बतानी पड़ेगी Comment सेक्शन में, मैं फोन दो मिनट में खोल के चेक कर लूंगा। अगर तुमने मुझे ये बताई नहीं ना तो दद्दू हल्क फिर मुझे ये वाला सूट नहीं देंगे, और ये वाला सूट नहीं मिलेगा तो फिर यार मैं स्ट्रॉन्गेस्ट कैसे बनूंगा यार, तो मदद कर दो।
आ, नहीं पता ना फ्रैंकलिन तेरे को ये बार, और Comment सेक्शन में भी मत पूछने की हिम्मत करना।
अरे नहीं नहीं नहीं, Comment सेक्शन में तो मैं कहाँ कभी कुछ पूछता हूँ, मैं तो यहाँ पे पीछे वाली ये आंटी से पूछने जा रहा हूँ। गाइस ये देखो मैं ये आंटी से पूछने जाने का नाटक करता हूँ ना, उतनी देर में तुम लोग Comment सेक्शन में Comment करके लिख दो, अरे आंटी तुम लोगों में से किसी को पता है क्या यहाँ पे है ना ये क्या कहते हैं अपना इंडिया का फादर ऑफ द नेशन कौन है?
अरे अरे क्या ऐसा सवाल पूछता है, इंडिया का भी कोई फादर ऑफ नेशन होता है? इंडिया को तो कोई चीज थोड़ी है जिसका फादर होगा मदर होगा। बुद्धू हल्क बस्टर, इन लोगों को लगता है इनका बुद्धि बहुत बड़ा है, इनको ये नहीं पता कि नकली चीजों का कोई फादर नहीं होता। बुद्धू आदमी एकदम।
अरे फादर का तो पता नहीं, इंडिया की मदर मैं हूँ, मदर इंडिया, मेरे को बोलो सलाम।
अरे यार मदर का नहीं पूछा, मदर इंडिया की मासी, तुम जल्दी से बताओ फादर कौन है?
अरे मेरे को नहीं पता फादर शादर कौन है, मैंने बोला ना मैं मदर हूँ, मैं मदर। चलो चलती हूँ यहाँ पे घास चराने।
तो तू चिंता मत कर, मेरे को पता इंडिया का फादर ऑफ नेशन कौन था, पर तू मेरे साथ एक सेल्फी लेगा ना तो ही बताऊंगी मैं तुझे।
अच्छा अच्छा ठीक है यार, ले लो सेल्फी ले लो।
ओ लाला मजा आ गई, ये देखो सेल्फी कैमरा चालू कर लिया है मैंने। चलो जल्दी से बोलो फादर ऑफ नेशन चीज।
अरे हाँ फादर ऑफ नेशन चीज यार।
अरे वाह क्या बढ़िया फोटो आई है, इंडिया का फादर ऑफ नेशन है महात्मा गांधी जी। ठीक है ना, आंसर बता के अपना सूट ले ले।
गाइस ये देखो सेल्फी के बदले ना मुझे आंसर बता गई आंटी, पर ना मुझे इन पे भरोसा नहीं है। इन्होंने बोला कि फादर ऑफ नेशन है अपने महात्मा गांधी जी। चलो Comment सेक्शन में पढ़ते, ये देखो यार महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी जी। अरे हाँ हाँ सब जनों ने यही बोला है तो यार आंसर यही वाला राइट होगा। तो दद्दू हल्क, दद्दू हल्क मेरे को आंसर पता चल गया, वो है ना मेरे को आंटी ने सेल्फी के बदले बता दिया।
और पुत्र जी उनको भी नहीं पता होगा, गलत आंसर ही बताया होगा। चलो बताओ क्या आंसर है।
अरे अपना है ना इंडिया का फादर ऑफ नेशन है महात्मा गांधी जी, अपने उनके नोट पे भी तो उनकी फोटो छपती है ना, तो वही फादर ऑफ नेशन हुए।
और पुत्र जी यार I am very very impress, तुमने तीसरा क्वेश्चन का भी सही से जवाब दे दिया। ठीक है यार ये लो यार, you deserve it, तुम ये फाइव हेडेड वाला अल्टीमेट एओयू हेड का हल्क सूट ले लो।
ओके गाइस ये देखो यार यहाँ पे है ना मैंने अल्टीमेट पावर वाला हल्क सूट ले लिया है, और ये देखो यार मेरे को क्या खतरनाक पावर मिली है। ये देखो ये हल्क सूट देख रहे हो, एक ही बार में उसको उड़ा दिया। ये छोटा वाला हल्क सूट देख रहे हो, इसको भी एक ही बार में घुसा मार दिया। और यहाँ पे देखो यार मेरी उड़ने की पावर देखो यार, यहाँ पे मैं फ्लोट कर रहा हूँ, कितनी बढ़िया स्पीड से फ्लोट कर रहा हूँ। और यहाँ पे देखो मैं जब उड़ना चालू करता हूँ हो, हो, मेरी स्पीड तो कितनी ज्यादा खतरनाक हो गई है। यहाँ पे देखो लैंडिंग करी और यार यहाँ पे देखो यार मेरे पास ये थर्मल विजन की भी पावर आ गई। मैं मेरे सूट के सेंसर से सब लोगों की एनर्जी सेंस कर सकता हूँ। और उसके बाद ये देखो ये कीको है, ये अच्छा नहीं लग रहा, इसको घूसा मार के लात मार दूंगा। और उसके बाद ये देखो यार मेरे हाथों से निकलती हुई बीम कैनन मार दूंगा, वो भी कितनी खतरनाक है। उसके बाद देखो मुझे कोई अच्छा नहीं लगेगा तो मैं उसको ये अल्ट्रा इंसिनरेटिंग वाली कैनन मार दूंगा, ये और भी ज्यादा खतरनाक है। देख रहे हो यार कितनी ज्यादा एनर्जी निकल रही है इसमें से। ये देखो सामने हेलीकॉप्टर दिख रहा है, इसको मैंने उड़ा के रख दिया। अब देखो इससे मन, मन नहीं कर रहा तो मेरे पास ये पर्पल कलर की स्पाइरल कैनन भी है। स्पाइरल कैनन की पावर तो और भी ज्यादा खतरनाक होती है। ये देखो यार यहाँ पे है ना फ्रेंच फ्राइज का मैंने टमेटो सॉस बना दिया। और यहाँ पे देखो ये और तो अभी मेरी पावर्स तुम्हें बताओ, ये देखो यार यहाँ पे मशीन गन ब्लो भी है मेरे पास। ये देखो यार मैं इतने सारे पंचेस एक साथ मार सकता हूँ ना कि लोगों को लगेगा मशीन गन चल रही है। और उसके बाद देखो एक नॉर्मल फ्लेम थ्रोअर जिसमें मैं आग निकाल सकता हूँ हाथ में से। और ये देखो जो सबसे खतरनाक वाला अटैक है मेरे पास है ये रॉकेट पंच वाला। ये देखो यार मैं यहाँ पे है ना अपने हाथ को हवा में लॉन्च कर सकता हूँ जो एक एक्सप्लोसिव है, और मैं उसको जहां चाहे ना वहां पे गोल गोल घुमा सकता हूँ। ये देखो यार यहाँ पे मैंने लॉन्च किया उसको और फिर उसको पूरे लॉस सैंटोस में घुमा के मैं उसको कहीं भी फोड़ सकता हूँ। देखो यार मेरी पावर्स तो गाइस अभी काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। अब बस मुझे है ना खुद को एक सुपर जायंट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना है जिससे मैं कीको शिवा हल्क बस्टर सब लोगों को हरा सकूं। और उसके लिए मुझे पता है कहाँ जाना पड़ेगा, एक सुपर जायंट हल्क बस्टर के कॉम्पिटिशन में जाके मुझे वो जीतना पड़ेगा, तो फिर यार मैं अपग्रेड हो जाऊंगा। तो चलो गाइस चलते जल्दी से वहां पे खुद को सुपर जायंट बनाने, लेट्स गो। तो ओके गाइस ये देखो यार यहाँ पे है ना मेरे सामने है एक five headed ultimate AOU super giant Hulk buster का रेड सूट। ये देखो यार ये सूट की साइज इतनी ज्यादा बड़ी है, माउंट चिलियाड इसके सामने यार ऑलमोस्ट छोटा लगने वाला है। पर गाइस ये देखो यार ये सुपर जायंट सूट तक पहुंचने के लिए मुझे एक सुपर जायंट रैंप चैलेंज भी कंप्लीट करना पड़ेगा। ये देख रहे हो यार ये कितना ज्यादा लंबा है। ओ my God कोई बात नहीं गाइस जल्दी से इसकी स्टार्ट लाइन ढूंढते। ये देखो यार यहाँ पे स्टार्ट लाइन पे बहुत सारे दूसरे हल्क बस्टर्स भी आए जिनको सुपर जायंट बनना है।
और हाँ यहाँ पे मेरे कंपटीशन में बहुत अलग अलग तरह के हल्क बस्टर आए हैं। यहाँ पे देखो ये छोटा खोखे का माइनक्राफ्ट हल्क बस्टर, ये बड़ा वाला क्लासिक माइनक्राफ्ट हल्क बस्टर और ये ग्रीन वाला सुपर बस्टर भी आया है। और तो और हमारा आखिरी कंटेस्टेंट फाइव हेड वाला अल्टीमेट एओयू हल्क बस्टर भी यहाँ पे आ चुका है। तो चलो मैं तुम्हें सबसे पहले ये कंपटीशन के बारे में बता देता हूँ। देखो तुम सारे कॉम्पिटिटर्स को है ना यहाँ पे ये वाले प्लेटफॉर्म से नीचे कूद के यहाँ पे अपनी बाइक तक पहुंचना है। अपनी मन पसंदीदार बाइक को लेने के बाद तुम्हें यहाँ से सीधा जाना शुरू करना पड़ेगा। अब तुम्हें है ना यहाँ पे बहुत ज्यादा सकड़े से प्लेटफॉर्म पे अपनी बाइक को पहले आगे चलाना है। उसके बाद तुम्हारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन होंगे, या तो अपनी बाइक को नीचे से लेके जा सकते हो नेक्स्ट प्लेटफॉर्म पे, या फिर ये पतले वाले प्लेटफॉर्म पे से ऊपर से लेके जा सकते हो एक्स्ट्रा पॉइंट्स के लिए। यहाँ से तुम्हें अपने बाइक को जंप करवा के ये वाले ग्रीन वाले प्लेटफॉर्म पे लेकर आना है और उसके बाद ये गोल्डन येलो प्लेटफॉर्म पे लेकर आना है। उसके बाद तुम्हें ये ट्यूब में एंट्री लेनी पड़ेगी और ये ट्यूब में अपनी बाइक को फुल स्पीड में भगाते हुए आगे जाना पड़ेगा।
ये माइंड कंट्रोल टनल को क्रॉस करना पड़ेगा और बहुत सारी ट्यूब्स को क्रॉस करना पड़ेगा। अब ध्यान रखना, ये ट्यूब्स के बीच में गैप रख रखा है, अगर तुम ये गैप में से नीचे गिर गए तो तुम डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। उसके बाद तुम अगर डिस्क्वालीफाई नहीं हुए और आगे तक पहुंच गए तो फिर तुम्हें है ना ये वाला पहला मेगा रैंप करना पड़ेगा, जिसमें तुम्हें जंप मार के अपनी बाइक को फुल स्पीड से आगे भगाना पड़ेगा और तुम फाइनली फिर ये ग्रीन वाले रैंप पे पहुंचोगे। इस पे भी पहुंचने के बाद तुम्हें वापस से ये ट्यूब में घुसना पड़ेगा, जिसमें वापस से तुम्हें अपनी बाइक को बहुत ही ज्यादा स्पीड से भगा के खुद को ये वाले प्लेटफॉर्म पर लेकर आना है, जहाँ पे बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स पड़े हैं, उनको तुम्हें ये वाले टनल्स में से लेके जाके यहाँ पे रखना पड़ेगा। यहाँ पे से तुम्हें वापस से स्कूल बस लेके आगे वाले प्लेटफॉर्म पे जाना है और यहाँ पे ध्यान रखना बहुत सारे खड्डे हैं और ये खड्डों को बाद में लास्ट में अवॉइड करने के बाद तुम्हें ये सुपर जंप करना पड़ेगा। उसके लिए तुम्हें यहाँ से अपनी स्पीड को बहुत ही ज्यादा बढ़ाना है, उसके बाद ये पहाड़ चढ़ना है और उसके बाद ये दूसरा सुपर जंप रैंप करके सुपर जायंट हल्क तक पहुंच जाना है। तो चलो कंपटीशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले कार्डबोर्ड वाला खोखा माइनक्राफ्ट हल्क बस्टर जाएगा।
अरे मैं परेशान हो चुका हूँ, सब जन मुझे खोखा हल्क बस्टर खोखा हल्क बस्टर बोलते हैं। मैं खोखा हल्क बस्टर नहीं हूँ, मैं एक स्ट्रॉन्ग हल्क बस्टर हूँ और आज मैं ये बात को प्रूव करूंगा। मैं सबसे पहले मेरी बाइक पर बैठूंगा और जूमी जूमी करने के लिए बिल्कुल रेडी हूँ। अरे ये क्या हो गया, पानी में कैसे चला गया? कोई बात नहीं, खोखा हल्क बस्टर इतना कमजोर नहीं हो सकता। ये देखो, मैं मेरी खोखे की पावर का इस्तेमाल करके यहाँ पे वापस से हवा में आ गया। ही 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 ही।
अरे ये खोखा हल्क बस्टर के पास ये कैसी पावर है यार?
अरे मेरी पावर तुम जानते नहीं हो फ्रैंकलिन भैया, एवरीबॉडी अंडर एस्टिमेट मी, पर सब लोग जानते नहीं है कि खोखा हल्क बस्टर कितना स्ट्रॉन्ग है। अरे ये क्या हो रहा है, ऊपर से तो मैं चढ़ा के जा नहीं पा रहा, पर कोई बात नहीं, नीचे से चढ़ा के जाऊंगा। ही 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 ही। खोखा Hulk buster on the win boys. आ ये क्या हो गया, मैं फिर से नीचे जा रहा हूँ और फिर से अपनी शक्तियों को इस्तेमाल करके ऊपर नहीं जा पाया। ओ नो।
अरे मुझे तो पता ही था ये खोखा हल्क बस्टर से कुछ भी नहीं होने वाला। ओरिजिनल और क्लासिक हल्क बस्टर जैसी बात किसी में नहीं है। <laughs> ये देखो, मैं एकदम handsome original classic Hulk buster हूँ। हमारे जमाने में खोखे जैसे मटेरियल के हल्क बस्टर नहीं बनते थे। टोनी स्टार्क भैया एकदम खतरनाक मटेरियल के हल्क बस्टर सूट बनाया करते थे ना, सिर्फ वही चलते थे, वही, समझ रहे हो ना। ये देखो, मैं यहाँ पे टाइम पास करने के लिए बिल्कुल भी नहीं आया हूँ, इसके लिए थोड़ी मोड़ी जगह से जाऊंगा ही नहीं, डायरेक्ट मैं चैलेंज को आगे क्रॉस करने की कोशिश करूंगा। ये देखो, ये जो बाइक है ये भी एकदम बढ़िया है।
गाइस ये देखो, ये जो क्लासिक हल्क बस्टर का सूट है ये तो कितना ज्यादा कॉन्फिडेंट लग रहा है। और ये देखो भर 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 करके है ना यहाँ पे जाता जा रहा है यार फुल स्पीड में। देखते हैं यार ये फर्स्ट टनल्स को क्रॉस कर पाता है कि नहीं।
अरे फ्रैंकलिन, फर्स्ट टनल्स को क्यों क्रॉस नहीं कर पाऊंगा? तू मुझे बुद्धू समझता है क्या? ये देख, मैं सारे फर्स्ट टनल्स को क्रॉस करके माइंड कंट्रोल टनल तक आ गया और माइंड कंट्रोल टनल को क्रॉस करके अभी मैं ये पर्पल वाले टनल में भी आ गया हूँ। अब उसके बाद मैं इसको क्रॉस करके और भी आगे जाऊंगा। <laughs> मेरे जैसा खास और स्मार्ट कोई नहीं है ये दुनिया में। मैं ओरिजिनल क्लासिक हल्क बस्टर हूँ। चलो अभी यहाँ पे से मेगा रैम जेम लेने की बात ही आ गई है। अरे ये क्या हो गया?
ओ my God guys, इसकी बाइक तो है ना हवा में काफी ज्यादा देर के लिए थी, इसके पास तो इनफ स्पीड ही नहीं होगी सारे इनको क्रॉस करने के लिए।
अरे नहीं है, होगी होगी स्पीड होगी मेरे पास। ये देखो मैं जाऊंगा जाऊंगा आगे। ओ नो, ये क्या हो गया? मेरे पास तो सच्ची में स्पीड नहीं थी।
मैं तो यहाँ पे नीचे की तरफ गिरता हुआ आ रहा हूँ। अरे ऐसा नहीं हो सकता, मैं तो एक क्लासिक हल्क बस्टर हूँ, सुपर जायंट बनना मेरी किस्मत में लिखा था। मेरी बाइक कहाँ जा रही है, धोखा क्यों दे रही है? धन्नो चल मेरे को पानी में मत लेके जा। ओ नो, ये तो मेरे को पूरा रिवर्स लेकर आ गई, इसमें से तो आग निकल रही है।
हो, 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 ये क्लासिक हल्क बस्टर में कुछ भी पावर नहीं होती। मैं एक हल्क हूँ जिसके पास एक मेका सूट है, तो मैं एक रियल हल्क बस्टर हुआ। ये जो सारे लाल कलर का सूट पहन के घूमते ये सारे फेक हल्क बस्टर्स है।
अरे नहीं नहीं यार, ऐसा नहीं है यार कि जो हल्क सिर्फ मेका सूट पहनते वो हल्क बस्टर बनते। मैं भी तो एक असली हल्क बस्टर हूँ यार, मैंने तो कुछ भी नहीं किया।
अरे तू असली हल्क बस्टर है तो यहाँ पे ऊपर से चैलेंज को सॉल्व करके बताना मुझे फ्रैंकलिन।
अरे हाँ हाँ, जब मेरी बारी आएगी तब मैं ऊपर से सॉल्व कर लूंगा, तुम टेंशन मत ले।
अरे नहीं कर पाएगा, मैं तुझे बता रहा हूँ, और मेरी जितनी फुर्ती से तो बिल्कुल नहीं कर पाएगा। ये देख रहा है मैं मेरी बाइक को कैसे हवा में ही है ना कंट्रोल कर लेता हूँ, इसके कारण मेरी स्पीड मेंटेन रहती है, मुझे ब्रेक बिल्कुल भी नहीं मारनी पड़ती। ये देख ये क्या हुआ, यहाँ पे है ना ये मैंने एकदम परफेक्ट ब्रेक मार के उस है ना पहिए के सामने खुद की बाइक को परफेक्टली रोक लिया है।
अरे हाँ गाइस देखो, मानना तो पड़ेगा यार, इसकी जो बाइक का कंट्रोल है वो अभी तक अपने ने तीनों पार्टिसिपेंट में से सबसे ज्यादा बेस्ट देखा है। ये देखो ये आगे जा रहा है और यहाँ पे देखो गाइस इसने थोड़ी सी बूस्ट मार के खुद की स्पीड भी बढ़ाई है, ऐसा क्यों किया?
अरे देखो अभी मैंने यहाँ पे एडवांस में स्पीड बढ़ा ली ना, तो मुझे पीछे टर्न लेते टाइम स्पीड बढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ी और मेरी बाइक अपने आप ही धीमे धीमे गोल गोल घूमते हुए यहाँ तक पहुंच गई है। तो अब मेरी बाइक पूरे टाइम जमीन पे रहेगी, तो फिर मेरे पास इनफ स्पीड होगी ये वाले रैंप जंप को कंप्लीट करने के लिए।
अरे वाह यार, ये तो क्या बात लगा यार इसने guys. Oh my God guys देखो यार, इतनी बड़ी बड़ी बातें करने के बाद ये भी आउट हो गया।
ओ नो, इतनी बड़ी बड़ी बातें करने के बाद मैं पानी में छपाक हो गया। मैं तो यार बहुत ज्यादा शर्मिंदा हूँ, पानी के अंदर ही डूबने जा रहा हूँ मैं तो।
ओके गाइस ये देखो यार, यहाँ पे इतने सारे अलग अलग हल्क बस्टर्स के बाद फाइनली मेरे फाइव हेड वाले एओयू की बारी आ चुकी है। ये देखो मैं भी यहाँ पे झपाक करके नीचे आ चुका हूँ और अब देखो यार मैं यहाँ पे मेरी रेड कलर की हल्क बस्टर की बाइक पे बैठूंगा। अब गाइस देखो कुछ भी बोलो यार, बाइक का जो कलर होता है ना वो बहुत ही ज्यादा मैटर करता है। अगर बाइक का कलर रेड नहीं होगा ना तो मैं चैलेंज को कैसे कंप्लीट कर पाऊंगा। ये देखो अभी मैं ये ऊपर वाले रेड प्लेटफॉर्म पे चल नहीं पाया गाइस, और वो मुझे दूसरे वाले हल्क बस्टर ने चैलेंज दिया था इस पे चढ़ने का। पर देखो गाइस मैं मेरे ईगो पे बात नहीं लूंगा, मेरे को देखो सिर्फ एक सुपर जायंट सूट बन के क्रिश और उन सब लोगों को हराना है, यही मेरा गोल है। इसके लिए देखो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ और यहाँ पे है ना अपने फुल स्पीड में यहाँ पे आगे जाऊंगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ये देखो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ। ओके गाइस ये देखो मैं माइंड कंट्रोल टनल में आ गया हूँ। अब उसके बाद ये येलो वाले स्लिंकी टनल में जा रहा हूँ, स्लिंकी टनल के बाद ये पर्पल वाले टनल में जाऊंगा। Okay okay, ouch ouch ouch, थोड़ी सी मेरी गाड़ी आउट ऑफ बैलेंस जा रही दीवारों पे चलाने के कारण यार। कोई बात नहीं, ये देखो ग्रीन वाले चप्पू से बच गया, पिंक वाले चप्पू से बच गया। अब गाइस देखो यार वो है ना सुपर जंप आने वाला है, तो मुझे अपनी स्पीड को थोड़ा सा पहले इनिशियली कम करना पड़ेगा, जिससे मैं इनिशियल स्पीड के कारण मर ना जाऊं। ये देखो यहाँ पे गया, अभी मैंने थोड़े से बूस्ट मारे, अभी वापस से थोड़ी सी हल्की सी ब्रेक मारूंगा मैं। और यहाँ पे देखो यार एकदम फुल स्पीड में, oh my god oh my god oh my god. <laughs> ये देखो गाइस मैं ऐसे प्लेटफॉर्म तक पहुंच गया जहां तक कोई भी नहीं पहुंच पाया। पर ये क्या हो गया यार, मेरी बाइक में से तो धुआं निकलने लग गया क्योंकि उसके इंजन पे मैंने बहुत ज्यादा लोड डाल दिया है। अरे ये कैसा स्लिंग है, वो टनल है यार, ये मुझे क्रॉस ही नहीं करने देना, ये तो पूरा पूरा लॉक था।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं गाइस, देखो ये बाइक को मुझे जल्दी से है ना नेक्स्ट प्लेटफॉर्म तक पहुंचाना पड़ेगा, जहाँ पे है ना यार ये मैं इसको चेंज कर सकूं, क्योंकि इसमें से तो धुआं निकलने लगा है।
अरे फ्रैंकलिन तेरी बाइक बहुत ही जल्दी फूटने वाली है, और अगर बाइक फूट गई ना और तू उस पर बैठा हुआ तो तू डिस्क्वालीफाई हो जाएगा।
अरे नहीं नहीं नहीं, डिस्क्वालीफाई नहीं होना मुझे तो। ये देखो मैं तो यहाँ पे आ गया। अरे बाप रे, ये ब्लैक, इसको मैंने उसके अंदर भी घुसा दिया। अभी गाइस ये बाइक फूटे और यहाँ पे सारे जो हेलीकॉप्टर है वो भी उसके साथ साथ फूट जाए ना, उससे पहले मैं जल्दी से ये ग्रीन वाले हेलीकॉप्टर में बैठ जाता हूँ। अभी देखो ऐसे तो मेरे को वो रेड वाले हेलीकॉप्टर में बैठने की इच्छा थी, पर गाइस देखो सब चीज अपनी इच्छा से नहीं कर सकते ना। अभी देखो बस मुझे हेलीकॉप्टर को ज्यादा देर उड़ाना भी नहीं है, सिर्फ थोड़े से डिस्टेंस पर उड़ा के यहाँ पे बढ़िया सी लैंडिंग करवानी है। ये देखो यार यहाँ पे मैंने इसको लैंड करवा दिया। अरे बाप रे, ये चप्पू है ना हवा में यहाँ पे दीवार पे चढ़ा रहे, फट जाएगा ये भी हेलीकॉप्टर। डर लग रहा है, डर लग रहा है, डर लग रहा है, भागो भागो भागो। ये वाली गाड़ी ले लेता हूँ। यहाँ पे देखो रेड कलर की कोई गाड़ी नहीं है, वरना मैं उसी को ले लेता। कोई बात नहीं, चलो अभी यहाँ पे जाना है यार, ये वाली ट्रक को ध्यान से चलाना पड़ेगा, क्योंकि ध्यान से नहीं चलाएं तो झिंगा लाला हो जाएगा मेरा, मैं नीचे पानी में छपाक करके गिर जाऊंगा। ये देखो यहाँ पे मुझे राइट से जाना पड़ेगा एकदम धीमे धीमे धीमे। ओए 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 बाप रे यार, यहाँ पे देखो कितने बड़े खड्डे हैं गाइस, ये कैसे खड्डों में से इतनी बड़ी ट्रक निकालूंगा मैं, पर कोई बात नहीं, देखो निकाल रहा हूँ, निकाल रहा हूँ, निकाल रहा हूँ। यहाँ पे देखो हेलीपैड पे आ चुका हूँ गाइस फाइनल एरिया में। और देखो यहाँ पे मेरी पसंद की गाड़ी पिक कर सकता हूँ मैं। तो गाइस ये रॉकेट वाली गाड़ी लूंगा, क्योंकि यहाँ पे है ना अपने को एक पहाड़ चढ़ना है और पहाड़ चढ़ने के लिए रॉकेट वाले इंजन की जरूरत पड़ेगी। ये देखो मैंने मेरा इंजन बूस्ट चालू कर दिया, जिससे पहाड़ पे चढ़ने के लिए मुझे एक्स्ट्रा एनर्जी मिल जाए। अभी देखो यहाँ पे मैं हल्की सी ब्रेक मारूंगा, जिससे मेरी गाड़ी ज्यादा देर हवा में ना उड़े। ये देखो एक बार स्टेबलाइज हो जाएगी, वापस से मैं रॉकेट बूस्ट मारूंगा। और ये देखो गाइस जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, जा रहा हूँ, डायरेक्ट ये सूट की छाती में मुझे गिरना है, जिससे मैं इसको एब्जॉर्ब कर पाऊँ। अरे कोई बात नहीं, पैरों में ही गिर जाऊंगा। और गाइस ये देखो यार, oh my god guys, I can't believe it कि मैं super giant five headed ultimate Hulk buster बन चुका हूँ। कहाँ पे यार ये कीको शिवा, इन सब लोगों की मैं पिटाई लगाने वाला हूँ।
हायला, ये फ्रैंकलिन भैया तो देखो जायंट हल्क बस्टर का सूट ले लिया है। इनको लगता है ये हमको हरा पाएंगे। नहीं हरा पाएंगे, हमारा जो सूट है सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है।
ओ my God guys, ये देखो यहाँ पे देखो ये क्रिश और ये भीम की शक्ति और फ्लाइंग जेट, बल्ले बल्ले सब जन मेरे पीछे आ गए। और ये लिटिल सिंघम भी धूम मचाने आ रहा है। और गाइस ये देखो ये सब अपनी पीपी लेजर से मेरे पे अटैक कर रहे हैं। अरे तुम लोगों की लेजर कहाँ से छूट रही है, गलत बात है यार। ओ my God, ये देखो कैसी मेरी कुटाई कर रहे हैं यार, अपनी पीपी लेजर से मेरे पे अटैक कर रहे हैं।
अरे भीम की शक्ति धूम मचा देगी फ्रैंकलिन भैया, आप पे पीपी लेजर से फुल अटैक करो।
<laughs> गाइस ये देखो यार यहाँ पे है ना लिटिल सिंघम थोड़ा सा कमजोर लग रहा है, तो मेरे को लगता है मुझे इस पे सबसे पहले हमला कर देना चाहिए। ये देखो ढाई करके मैंने लिटिल सिंघम को एक घूसा मार दिया, ये एक और घूसा मार दिया। अरे ये क्या हो रहा है यार, ये देखो मैं इस पे लेजर पे से हमला करने जा रहा था तो ये लोग मेरे पे हमला कर रहे हैं। और ये देखो क्रिश को क्या हुआ।
अरे वो क्रिश को है ना गलती से मैंने मेरी पीपी लेजर से मार दिया।
अरे ये कोई बात होती है क्या? ये देखो यार ये लोग गाइस ऐसे लड़ाई कर रहे हैं मेरे से। ओ my God, ये क्या किया लिटिल सिंघम ने? लिटिल सिंघम ने तो बड़ा सा एनर्जी ब्लास्ट किया, उसमें है ना भीम की शक्ति नीचे चली गई। और ये देखो यार ये वाली जो लेजर थी चालू थी।
अरे तूने बोला था लिटिल सिंघम कमजोर लग रहा है, तो मेरे को बताना तो पड़ेगा ना कि लिटिल सिंघम कमजोर नहीं है।
लिटिल सिंघम सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, स्ट्रॉन्गेस्ट, समझ रहा है ना? इधर आ, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं फ्रैंकलिन, ये ले मेरी पीपी लेजर का अटैक।
अरे नहीं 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 गाइस गाइस यहाँ से भागो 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 यार, ये लोग तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। अभी देखो यार ये लोग है ना यहाँ पे लड़ाई कर रहे थे ना, उसमें भीम की शक्ति और क्रिश हाइला इन दोनों के सूट तो डिस्ट्रॉय हो गए, पर ये लिटिल सिंघम मेरे पीछे पड़ा हुआ यार, ये मेरे को छोड़ ही नहीं रहा। भागना पड़ेगा भागना पड़ेगा, थोड़ा दूर यहाँ से भागना पड़ेगा। कोई बात नहीं गाइस, देखो यहाँ पे प्लानिंग करता हूँ मैं कि लिटिल सिंघम को कैसे हराऊंगा। अभी देखो वो लिटिल सिंघम वहां पे दूर खड़ा है, तो पहले दो मिनट मुझे है ना मेरा सूट को रिचार्ज करने का मौका देता हूँ। और उसके बाद गाइस देखो जैसे इन लोगों के पास लेजर वाला अटैक है ना, वैसे देखो मेरे पास भी पीपी लेजर का अटैक है, मैं भी हमला कर सकता हूँ इनके ऊपर। तो यार मेरी देखो ये स्ट्रेटेजी रहेगी कि मैं यहाँ पे लिटिल सिंघम को दूर से जाके लेजर से हमला कर दूं। ये देखो इसके वो लेजर से मार रहा है, और ये देखो अरे लिटिल सिंघम क्या कर रहा है।
अरे मेरे को लेजर से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, तू कितनी भी लेजर मार ले फ्रैंकलिन, ये ले मेरी लेजर खा।
अरे नहीं नहीं नहीं, नहीं मेरी लेजर ज्यादा स्ट्रॉन्ग है तेरे से, ये देख तुझे लेजर मारूंगा।
अरे नहीं फर्क पड़ता, ये दे एटॉमिक ब्लास्ट। <laughs>
अरे एटॉमिक ब्लास्ट तो मुझे भी करना आता है, रुको गाइस मैं भी कर सकता हूँ। ये देखो ये क्या हो रहा है, अरे बाबा रे ये क्या किया गाइस, इसने पूरा मेरा सूट तोड़ दिया भाई। मैं सुपर जायंट बन चुका हूँ फिर भी मैं लिटिल सिंघम को हरा क्यों नहीं पा रहा।
अरे मैं भी तो सुपर जायंट हूँ ना फ्रैंकलिन भैया।
अरे अभी रुक जा, मैं तेरी ऐसी तैसी करता हूँ। ये देख तेरे पास ऐसी सुपर जायंट एक्सप्लोजन की पावर है क्या?
अरे हाँ है ना, ये लो पीपी लेजर अटैक।
अरे पीपी लेजर अटैक नहीं गाइस, मेरे को एक और सुपर जायंट एटॉमिक एक्सप्लोजन करना पड़ेगा। ये देखो मैंने एक और एटॉमिक एक्सप्लोजन किया, और ये देखो एक और किया, एक और किया। रुकूंगा ही नहीं, लिटिल सिंघम जब तक मरेगा नहीं ना तब तक मैं करता रहूंगा करता रहूंगा।
अरे मेरे को कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा फ्रैंकलिन भैया। अरे ये क्या हो गया, फर्क क्यों पड़ने लग गया?
अरे देखो इसके अंदर एकदम घुस के मैं अटैक करूंगा इसके ऊपर, जिससे इसको बहुत ज्यादा फर्क पड़े।
अरे नहीं यहाँ से भागना पड़ेगा वरना ये फ्रैंकलिन भाई तो पूरा दफना देंगे मुझे पानी के अंदर।
अरे पानी के अंदर नहीं, जमीन के अंदर डालूंगा मैं तुझे लिटिल सिंघम के बच्चे। ये देखो इसको ये पकड़ा मैंने और इसका सुपर जायंट सूट को मैंने डिस्ट्रॉय कर दिया गाइस, ये उड़ के चला गया यहाँ से। तो गाइस देखो लिटिल सिंघम के सूट को मैंने यहाँ पे ढेर कर दिया पानी के अंदर, पानी के अंदर तो नहीं जमीन के अंदर। और यहाँ पे देखो तुम्हें धुआं उड़ता हुआ दिख ही रहा है, यहाँ पे क्रिश का और भीम की शक्ति का भी सूट है। सब लोगों के सूट यहाँ पे डिस्ट्रॉय कर दिए मैंने और है ना खुद इनकी लड़ाई जीत चुका हूँ। तो गाइस देखो तुम्हें ये मेरा सुपर अपग्रेड अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे ना उसे तो उसे Subscribe करना। और ये देखो जो स्क्रीन पे वीडियो आ रहा है ये वीडियो देख लो, वीडियो बहुत अच्छा है। तो चलो मैं मिलूंगा तुम्हें gta 5 के अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।